अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है वो खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम जो है वो फैज़ुर रहमान है और आप ये लेक्चर meenglishcenter पे देख रहे हैं। तो देखें, आज पढ़ना है difference between analogue and digital electronics. मैंने आपको analogue और डिजिटल में जो फ़र्क है वो पहले भी बताया था, लेकिन वहाँ पर हमने सिर्फ क्वांटिटीज़ का फ़र्क पढ़ा था। यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिक्स का फ़र्क पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, याद रखिएगा इसमें क्वेश्चन आंसर्स हैं, यानी सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चंस हैं, वो मैं वीडियो के एंड में कराऊंगा आपको, क्योंकि आपके पेपरों में डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं और आप लोगों को उसके आंसर्स देने होते हैं, जिससे आपके कॉन्सेप्ट पता चलते हैं। यहाँ पर मैं एक छोटी सी बात ये कहूँगा कि मैं अक्सर नोट कर रहा हूँ कि यहाँ पर बच्चों का जो है ना आखिरी के चैप्टरों में इंटरेस्ट थोड़ा कम है। अब उसकी वजह यह है कि यहाँ पर जो बात हो रही होती है ना वो ज़्यादा वाज़ेह नहीं होती है, यानी सिर्फ आपको चीज़ें याद ज़्यादा रखनी पड़ रही है, तो इसलिए भी इंटरेस्ट थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इस तरह से पढ़ा दूँ कि आपको जो बातें इधर बुक में कम बताई है ना वो थोड़ी मैं ज़्यादा बता दूँ, ताकि आपको इंटरेस्ट डेवलप रहे, ठीक है। जैसे कि कॉस वेव, स्क्वायर वेव, ये थोड़ा करके बता दूंगा, ठीक है। चलें आ जाए। आपको पता है आपके पास दो तरह की डिवाइसेस होती हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स है तो दो तरह की उसमें डिवाइस होती हैं, एक होता है आपके पास डिजिटल और एक होता है analogue. अब analogue डिवाइस कौन सी है? फॉर एग्जांपल आपका जो स्पीकर काम करता है वो डिजिटल पे काम नहीं करता, वो analogue सिग्नल पे काम करता है। फॉर एग्जांपल आपके जो स्पीकर है, समझ लीजिए ये आपका स्पीकर है, समझ लीजिए ये आपका स्पीकर बना हुआ है, ठीक है। ये बल्ब के टाइप का आपका स्पीकर बना हुआ है, ये बल्ब के टाइप का आपका स्पीकर हो गया। अब इसको जो सिग्नल आ रहा होगा ना, इस बल्ब के टाइप के स्पीकर को सिग्नल, वो एक analogue सिग्नल आ रहा होगा, इस तरह से कर कर सिग्नल आ रहा होगा, ठीक है। तो जब वो सिग्नल इसके अंदर आएगा तो फिर ये स्पीकर बजेगा। कभी आपने ये चीज़ नोट करने की कोशिश की है कि आपका स्पीकर क्यों चलता है? ऐसी क्या मैकेनिज्म उसके अंदर हो रहे होते हैं कि आपको स्पीकर के अंदर आवाज़ सुनाई देती है? तो उसके अंदर पीछे analogue सिग्नल आ रहे होते हैं। तो वो डिवाइसेस जो कि analogue सिग्नल पे काम करती हैं उन्हें कहते हो आप analogue इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी वो इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइसेस जो कि analogue सिग्नल पे काम करती हैं उन्हें आप कहते हो analogue डिवाइस, और उनका जो सर्किट होता है वो analogue इलेक्ट्रॉनिक्स पर बेस होता है, ठीक है। वो डिवाइसेस जिसमें डिजिटल सिग्नल्स होते हैं और उनकी स्टडी आप करते हो digital electronics में, ठीक है, digital electronics. यहाँ पर बहुत सारी मिलती जुलती टर्म्स हैं जिसमें ना कंफ्यूजन हो रही होती है कि analogue सर्किट क्या है, analogue डिवाइस क्या है और analogue सिग्नल क्या है। लेकिन तीनों चीज़ें आपस में रिलेट हैं। अगर आपके पास एक analogue डिवाइस है तो उसके अंदर analogue सर्किट लगा होगा, अगर वो analogue सर्किट है तो उसके अंदर जो सिग्नल आ रहा होगा वो analogue सिग्नल होगा। सिंपल सी बात है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखता हूँ। आपके पास एक analogue डिवाइस है, एक्रोनियम लिख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि फिर वो पूरा पूरा लिखूंगा तो बहुत देर हो जाएगी। आपके पास एक analogue डिवाइस है, ठीक है, तो उसके अंदर जो सर्किट होगा वो कौन सा होगा, analogue सर्किट होगा, ठीक है। वो किस सिग्नल पे काम करेगा, वो करेगा analogue सिग्नल पे काम करेगा। अब ऐसा तो नहीं है ना आपने बनाया है एलसीडी और उसके अंदर आप बाइक का इंजन लगा दो तो कभी भी एलसीडी काम करेगी नहीं। क्यों? क्योंकि आपको तो एलसीडी में इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगाने हैं ना, यानी रेजिस्टर, ट्रांसफार्मर्स और इस तरह की और भी चीज़ें लगानी है ना, ठीक है। तो analogue डिवाइस है, analogue सर्किट होगा, analogue सिग्नल पे काम करेगी, सिंपल बात, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। अब इसी तरह से डिजिटल डिवाइस है, डीडी डिजिटल डिवाइस, ठीक है, तो उसमें आएगा डिजिटल सर्किट, ठीक है, उसमें आएगा डिजिटल सिग्नल, ठीक है। बात समझ में आ रही है ना? आपके पास एक डीजल वाली गाड़ी है तो उसके अंदर डीजल इंजन भी होना चाहिए ना, फिर उसमें डीजल भी होना चाहिए ना। सिंपल बात है, कोई मुश्किल नहीं है, मुझे नहीं लगता ये बात मुश्किल है। अगर अभी भी मुश्किल लग रही है तो मैं और इजी करता हूँ, ठीक है। आपके पास एक डीजल इंजन है, सब वाकिफ होंगे, चलें गर्ल्स के लिए भी आसानी करता हूँ। आपके पास स्मार्टफोन है, तो स्मार्टफोन का मतलब ये ना उसके अंदर स्क्रीन होगी टच वाली, ऐसा तो नहीं है ना उसमें की कीपैड लगा होगा। स्मार्टफोन में कीपैड तो आते नहीं है। चलो इसको और आसान करते हैं सबके लिए। एप्पल फ़ोन है, अब एप्पल फ़ोन के अंदर जो आपके पास एप्पल का अपना खुद का जो वो होगा ऑपरेटिंग सिस्टम, वो एप्पल का होगा ना, ऐसा तो नहीं एंड्रॉयड का लगा देगा वो, अगर लगा दिया तो नहीं चलेगा, ठीक है। अब आपके पास है कंप्यूटर, अब कंप्यूटर के अंदर आप चलाने के लिए माउस और कीबोर्ड लगाओगे ना, ऐसा तो नहीं है आप कंप्यूटर को चलाने के लिए उसके अंदर आप जो है वो एलसीडी लगा दोगे लाके, या फैन लगा दोगे, या माइक लगा दोगे तो वो चलेगा, ऐसे काम नहीं करेगा ना। बस सिंपल इसी तरह है ये चीज़ें। असल में जो है ना, आप लोग सिर्फ कहाँ तक जाते हो, आप लोग कंप्यूटर को देखते हो और कंप्यूटर कैसे काम करता है ये देखते हो, उसके अंदर क्या कंपोनेंट लगे होते हैं, वो किस तरह से काम कर रहे होते हैं, वो चीज़ यहाँ पर है आपके लिए। अब एक स्टेप आप आगे आ गए हो, अब आपको इस्तेमाल आ गया है चीज़ों का, लेकिन अब वो चीज़ें बनी कैसे हैं वो पढ़ रहे हैं हम, और वो वर्क कैसे कर रही हैं, किन चीज़ों पर वर्क कर रही हैं, ठीक है। तो analogue डिवाइस, analogue मतलब आपके पास एक analogue डिवाइस है तो उसके अंदर analogue सर्किट लगाया जाएगा और analogue सिग्नल से वो काम करेगी। अभी इसको और बेसिकली डिफाइन करूंगा, डिवाइस विवाइस बना दूंगा, ठीक है। अच्छा अच्छा, मैंने प्रोजेक्टर जो लिया है ना, वो ये आपको बता दूं कि प्रोजेक्टर मैंने इसलिए लिया है कि जब मैं फाइव ईयर सॉल्व कराऊंगा ना और प्रैक्टिस कराऊंगा तो उसमें वो क्वेश्चंस चलाऊंगा। अभी तो क्वेश्चंस की मुझे ज़रूरत नहीं है, तो अभी तुम ये समझाना है तो मैं डायग्राम बना के समझा सकता हूँ, ठीक है। हर चीज़ कहीं ना कहीं फ़ायदा देती है, तो आप लोग कभी भी ये सोच के किसी चीज़ को ना करें कि ये फ़ायदा नहीं देगी कभी। मेहनत करें, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा ना कामयाबी हासिल होगी। डिजिटल डिवाइस हो गई, डिजिटल सर्किट होगा, डिजिटल सिग्नल होगा, ठीक है, उसके अंदर। अच्छा, अब कुछ डिवाइस है, याद रखिएगा सीडी डिवाइस जो है वो डिजिटल सिग्नल और analogue सिग्नल दोनों को इस्तेमाल करती है। सीडी ड्राइव होती है ना वो, अब कैसे मैं भी बताऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आ जाओ, अब आपके पास जो है वो डिफरेंसेस आ गए इन दोनों डिवाइसेस के दरमियान। तो देखो भाई, सबसे पहले तो analogue क्वांटिटीज कौन सी क्वांटिटीज होती हैं वो देख लो, ठीक है। आ, मैं यहाँ लिख देता हूँ, हम्म, नीचे ऊपर इधर ग्राफ बना देता हूँ, इधर लिख देता हूँ। ये आपके पास क्या आ गया, एक्स एक्सिस आ गया, ये आपके पास वाई एक्सिस आ गया और ये नेगेटिव वाई एक्सिस आ गया। और इसमें जो वेव आएगी वो साइन वेव होगी, साइन वेव, ठीक है, साइन वेव। कैसे? इस तरह की जो वेव की शक्ल होती है ना उसे साइन वेव कहते हैं। अब इसको और आसान कर देता हूं भाई, अगर मैं आपके सामने इस तरह का कोई डिवाइस, इस तरह की कोई चीज बना दूं तो आप इसे क्या कहोगे? आप इसे केला कहोगे, आप इसे आम कहोगे, आप इसे आ, जो है वो कोई और फ्रूट का नाम दोगे? नहीं। जहां भी इस तरह की कोई चीज बनी हुई नजर आएगी आप क्या कहोगे? ये हार्ट शेप है। हार्ट शेप से मुराद ये वो जो वैसा तो ह्यूमन हार्ट तो नहीं है, लेकिन एक हार्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए इस तरह का शेप आता है ना, तो इसे क्या बोलोगे आप? एक हार्ट शेप बोलोगे, है ना। तो जहां भी इस तरह की वेव देखोगे ना उसको बोलोगे ये साइन वेव है, कोई मुश्किल बात नहीं है, साइन वेव है आपके पास, ठीक है। अच्छा अब आ जाओ, ठीक है। अच्छा अब आप जहां भी इस तरह का सिग्नल देखोगे, इसको मैं जीरो से भी शुरू कर सकता था लेकिन मैंने थोड़ा आगे तो शुरू कर दिया है, ठीक है। आपकी बुक के अंदर देखते हैं कहाँ से शुरू हुआ है, जीरो से शुरू किया तो मैं भी जीरो से शुरू कर देता हूँ। हाँ बिल्कुल सही है, ऐसे भी शो करा जा सकता है, ठीक है। तो ये वन है, जहां पर एम्पलीट्यूड मैक्सिमम आ रहा होगा ना, ये डिजिटल सिग्नल है, ठीक है। ये कौन सा सिग्नल है? ये आपके पास analogue सिग्नल है, analogue L O G U E, ठीक है, analogue signal, S I signal N A, अच्छा सिग्नल की स्पेलिंग सही करते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया एक analogue सिग्नल। अच्छा अब analogue तो हो गया हमारे पास। अच्छा आपने analogue कैमरा और इस तरह की चीज़ें भी पढ़ रखी होंगी, तो ये इसको देखते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास हो गया analogue सिग्नल, ये आपका analogue सिग्नल हो गया। अब आ जाते हैं डिजिटल के ऊपर बात करते हैं कि डिजिटल आपके पास कौन सी वेव बना रहा होता है, डिजिटल में कौन सी वेव बन रही होती है आपके पास। तो यहाँ पर आपके पास है डिजिटल वेव, मतलब डिजिटल सिग्नल की वेव बनाई हुई है। इसको आप कहते हो स्क्वायर वेव भी कहते हो, ठीक है, इसको आप स्क्वायर वेव भी कहा जाता है, वैसे स्क्वायर वेव ही कहते हैं इसे। जहां भी इस तरह का सिग्नल बना हुआ है इसका मतलब एक ही है, S Q U A R E, square wave है, ठीक है, स्क्वायर वेव है। क्या है ये आपके पास? स्क्वायर वेव। ये है आपके पास साइन वेव, ये है आपके पास स्क्वायर वेव। साइन वेव और स्क्वायर वेव का डिफरेंस आपको पता चल गया। याद रखिएगा जहां पर ये मैक्सिमम हो रहा होता है, मैं इसको बना भी देता हूं, ठीक है, जहां पर ये मैक्सिमम हो रहा होता है उसे वन कहते हैं, जहां पर ये मिनिमम उसे ज़ीरो, और जहां पर ये मैक्सिमम उसे वन कहा जा रहा होता है आपके पास। ठीक है, इसका बस आपने डिफरेंस याद रखना है, बाकी तो आपके लिए कोई भी चीज़ प्रॉब्लम नहीं करेगी। साइन वेव में ना यहाँ ई भी आ जाता है, ये वाला साइन नहीं है, कॉस साइन, ये ये वाला साइन है। ठीक है, तो आपके लिए ये चीज़ समझ में आ गई। इसकी आप चाहें तो डायग्राम ड्रॉ कर लीजिए ताकि आपको आगे भी ये चीज़ याद रहे। इस लाइन को मैं थोड़ा सा कर्व बना दिया है, मैंने सीधा बना देता हूँ। ठीक है, ये साइन वेव है। अच्छा, अब आ जाते हैं थोड़ा सा और इसके डिफरेंसेस देख लेते हैं। मैं थोड़ा सा और इसको गाइड कर देता हूँ बुक से पढ़कर ताकि आपके लिए और आसान हो जाए। इलेक्ट्रॉनिक्स में हमने चीज़ों को दो तरह, दो चीज़ों में बांटा हुआ है। ठीक है, एक होता है analogue इलेक्ट्रॉनिक्स और एक होता है digital electronics. Analogue electronics मैंने बता दिया, digital इलेक्ट्रॉनिक्स भी मैं आपको अभी गाइड कर देता हूँ। ठीक है, first we understand the difference between analogue and digital electronics by their signals and by their signals and example from daily life. Then we will difference, differentiate them by their properties. तो पहले हम क्या करते हैं, analogue सिग्नल और डिजिटल सिग्नल को देख लेते हैं। तो मैंने बता दिया analogue सिग्नल आपके पास इस तरह का होता है और ये होता है आपके पास डिजिटल, डिजिटल, ये डिजिटल सिग्नल हो गया। ठीक है, ये डिजिटल सिग्नल हो गया, एक analogue सिग्नल हो गया, एक डिजिटल सिग्नल हो गया। अच्छा, अभी मैं इसको और डिफाइन कर देता हूँ थोड़ा सा। द टर्म डिजिटल, अच्छा डिजिटल एक जो है ना आपके पास एक लैटिन वर्ड है जो कि डिजिटस से निकला है आपके पास, ये याद रखना। ठीक है, अच्छा उसके बाद यहाँ लिखा हुआ analogue electronics deal with circuit which have continuously varying signal, for example radio, television, oscillator etc। अच्छा, अब analogue सिग्नल पे वो डिवाइसेस काम करती थी जिसमें बार-बार जो है वो सिग्नल में तब्दीली आती थी। आपको पता होगा पहले के ज़माने में कहा जाता था ना यार, टीवी अगर सही काम नहीं कर रहा तो एंटीना सही करो, यानी उसको सिग्नल सही मिलने चाहिए। अब सिग्नल उसको सही नहीं मिलने से क्या मुराद है, सिग्नल कभी कम हो रहा है कभी ज़्यादा हो रहा है, कभी कम हो रहा है कभी ज़्यादा हो रहा है। जब भी उसे सिग्नल सही नहीं मिल रहे होंगे ना, अगर उसे सिग्नल ऐसे मिलते कि पहले वन आता फिर ज़ीरो फिर वन फिर ज़ीरो, तो फिर तो कोई मसला नहीं था, यानी एक डिस्क्रीट फॉर्म में आ रहा होता सिग्नल। देखो डिस्क्रीट का मतलब ये होता है कि आपको पहले वन मिले फिर टू फिर थ्री, ठीक है, एक एक करके चीज़ बढ़े। ऐसा ना हो कि one point one, one point two, one point three हो रहा हो, ऐसा ना हो। साइन में क्या हो रहा होता है, कभी वेव ज़्यादा हो रही होती है, कभी कम, कभी ज़्यादा, कभी कम, कोई डिस्क्रीट वैल्यू नहीं मिलेगी आपको। अगर यहाँ पर आप वन वैल्यू मान लो, यहाँ पर वन वैल्यू मान लो, तो यहाँ पर तो फिर वन पॉइंट टू आ रही होगी वैल्यू, ठीक है, क्योंकि देखो थोड़ा ज़्यादा है ना ग्राफ में, और यहाँ पर जो है वो ज़ीरो पॉइंट एट आ रही होगी क्योंकि नीचे।
लेकिन अगर यहाँ पर आप देखो तो वन आ रही है, जीरो आ रही है, वन आ रही है, जीरो आ रही है, यानी ये जो फॉर्म है वो डिस्क्रीट है, D I S C R E T, discrete है। और ये जो फॉर्म है वो आपके पास वेराइंग है, यानी तब्दील हो रही है। और ये तब्दीली कैसी आ रही है, पॉइंट्स में आ रही है, इसमें पॉइंट्स में तब्दीली नहीं आएगी बेसिकली। ये समझ लो कि अगर आपके पास यहाँ पर वन है तो वन पर जाएगा सिग्नल, फिर जीरो पे चला जाएगा, फिर वन पर जाएगा, फिर जीरो पे चला जाएगा, ऐसे बना रहा होगा, ठीक है। तो ये याद रखना। तो उन डिवाइसेस को सही सिग्नल नहीं मिल पा रहा होता, सिग्नल कभी कम हो रहा होता था, कभी ज़्यादा हो रहा होता था, इसलिए वो डिवाइसेस सही काम नहीं करती थी। हमारी जो ये कंप्यूटर, ये लैपटॉप है, ये इनको सिग्नल सही मिलता है तो ये सही तरीके से काम कर लेती हैं, ठीक है। अब डिजिटल पढ़ लेता है। Digital electronics deal with circuit which have discrete. अभी मैंने बताया डिस्क्रीट का मतलब क्या है कि या तो आपको वैल्यू वन मिले, अच्छा डिस्क्रीट का मतलब देख लो, ठीक है, discrete, C R E T, discrete. Discrete का मतलब क्या है, या तो वैल्यू आपको वन मिले, या तो टू मिले, या तो थ्री मिले, या तो फोर, या तो फाइव। वन और टू और थ्री के दरमियान की वैल्यू नहीं मिलेगी आपको। डिस्क्रीट में आपको कभी भी टू पॉइंट टू वैल्यू नहीं मिलेगी, या तो वन मिलेगी या तो थ्री मिलेगी, ठीक है, ये याद रखना। जब भी बोले ना डिस्क्रीट वैल्यू है तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए या तो वैल्यू वन होगी, टू होगी, थ्री होगी, कोई भी होल नंबर होगा, लेकिन पॉइंट में नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको कहें कॉन्टिन्यूसली वेरी कर रही है, कॉन्टिन्यूसली वेरी कर रही है वैल्यू, तो फिर उसमें आप समझ जाइएगा कि कोई भी नंबर आ सकता है, पॉइंट्स में भी नंबर आ सकता है और वैसे अलग भी नंबर आ सकता है। इसकी स्पेलिंग सही कर लीजिए, continuously, N U O S L Y, continuously vary, या वेराइंग भी कह सकते हो आप इसे, वेरी कह रहा हूं मैं, चलो वेराइंग ही कह देते हैं। तो कॉन्टिन्यूसली वेराइंग का मतलब क्या है, यानी analogue वैल्यू है, analogue क्वांटिटी है, यानी आपको वन भी मिल सकता है, वन पॉइंट वन भी मिल सकता है, वन पॉइंट सिक्स भी मिल सकता है, वन पॉइंट सेवन और टू के दरमियान और वन के दरमियान कोई भी नंबर आपके पास आ सकता है। लेकिन डिस्क्रीट में ऐसा नहीं होगा, डिस्क्रीट में या तो वन वैल्यू आएगी या तो टू, वन और टू के दरमियान की कोई वैल्यू नहीं मिलेगी आपको। तो ये चीज़ आपने याद रखनी होगी, ठीक है। तो जब भी डिजिटल, हमारी जो डिजिटल डिवाइसेस काम कर रही होती हैं उसको या तो वन वैल्यू आ रही होती है या तो जीरो वैल्यू आ रही होती है, कोई इन दोनों के बीच की वैल्यू नहीं आती। जब आपको एक सेम नंबर मिलता रहेगा तो आप काम आसानी से करते रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर मैं बोलूं वन का टेबल पढ़ो, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, तो आप बहुत आसानी से पढ़ लोगे। लेकिन इसी तरह से मैं आपको कहूं कि आप वन पॉइंट वन का टेबल पढ़ो या वन पॉइंट सिक्स का टेबल पढ़ो तो आपको कितना मुश्किल हो जाएगा टेबल पढ़ना, आप रुक रुक के पढ़ोगे, अटक अटक के पढ़ोगे। तो इसी तरह डिवाइस भी है, जब उनको इस तरह की सिग्नल्स आ रहे हैं ना, इस तरह की वैल्यूज मिल रही हैं, तो वो बिल्कुल सीधी काम कर रही हैं। लेकिन जब उन्हें इस तरह की वैल्यूज मिल रही हैं तो वो अटक अटक के काम कर रही हैं, ठीक है, वो प्रोसेस करने में टाइम ले रही हैं। अब आ जाए डिफरेंस कर लेते हैं। Difference between Analogue electronics, digital electronics. तो analogue electronics क्या होता है, मैंने बता दिया कि analogue इलेक्ट्रॉनिक्स में आपके पास जो इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइसेस होती हैं वो analogue सिग्नल पे काम करती हैं। digital electronics वो इलेक्ट्रॉनिक्स है जिसमें डिवाइसेस जो है वो डिजिटल सिग्नल पे काम करती हैं। अब डिजिटल सिग्नल है तो यानी उसके अंदर डिजिटल सर्किट भी लगा होगा, जब भी तो वो डिजिटल सिग्नल को प्रोसेस करेगा। यहाँ जो अच्छा, मेजर कंटिन्यूसली वेराइंग क्वांटिटीज, तो मैंने अभी बता दिया इसमें क्वांटिटीज तब्दील हो रही होती हैं analogue में। याद रखना कुछ डिवाइसेस सिर्फ analogue पे ही काम करेंगी। फॉर एग्जांपल आपका स्पीकर, वो कभी भी डिजिटल पे काम नहीं करेगा। अब डिजिटल में क्या होता है, आपको नंबर मिल रहा होता है। जैसे आपके पास डिजिटल वॉच है तो आपको क्या नंबर मिल रहा होता है, टू, दो बज के दस मिनट हो गए, दो बज के ग्यारह मिनट हो गए, दो बज के चौदह मिनट हो गए, और फिर सेकंड बता रहे हैं तो वो भी बता देगा। लेकिन अगर आपके पास एक analogue घड़ी है तो उसमें आपको कैसे मिलता है टाइम, ऐसे मिलता है टाइम, ठीक है, ऐसे मिल रहा होता है कि भाई बारह बज के, चलो इस घड़ी, इस कांटे को छोटा कर देता हूँ, बारह बज के पंद्रह मिनट हो गए, तो उसमें आपको इस तरह से चीज़ें मिल रही होती हैं। फिर आप वो खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हो बारह बज के सत्रह हो रहे हैं, बारह बज के चौदह, तो उस तरह से। तो डिजिटल का ज़्यादा फ़ायदा रहता है। Measure discrete as well as continuous varying quantities, तो इसमें भी क्वांटिटी वेराइंग करती है, यानी जो है वन जीरो वन जीरो करती रहती हैं। Analogue signal are in the form of a wave, तो analogue सिग्नल वेव की फॉर्म में होता है। देखो ये वेव बन रही होती है, अगर आप इस जो आपको analogue सिग्नल डिवाइस को मिल रहा है, अगर आप उसको वेव बना दो एक्स और वाई एक्सिस पर रख के तो इस तरह की बनेगी, और अगर डिजिटल सिग्नल में आप वेव बनाओगे तो वो इस तरह की बनेगी जो कि स्क्वायर वेव कहलाएंगी। Digital signal are in the form of zero one. अच्छा देखो मैंने कहा ना कि इसमें जीरो आ रहा होता है, वन आ रहा होता है। देखो यहाँ वन है, यहाँ जीरो, यहाँ वन है, तो फिर नेक्स्ट दोबारा जीरो आना है। अब इसके बाद अगर दोबारा वेव बनेगी तो वहां पर वन बन जाएगा, ठीक है। तो इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें वन जीरो नहीं आ रहा होता, इसमें तब्दील वैल्यूज आ रही होती हैं, लेकिन इसमें कभी वन कभी जीरो कभी वन कभी जीरो आ रहा होता है। ये चीज़ें याद रखनी है आप लोगों ने। Data can not be stored closely compactly, तो इसमें डेटा अच्छी तरीके से स्टोर नहीं होता, इसमें डेटा बहुत अच्छी तरीके से स्टोर हो जाता है क्योंकि आप वन जीरो वन जीरो करके डेटा स्टोर करते जाते हो। Data can be stored closely compactly like in CD. CD में जो है वो डिजिटल डेटा स्टोर होता है। डी, सी डी हो गई, फ्लॉपी डिस्क हो गई, हार्ड ड्राइव हो गई, आपकी पेन ड्राइव हो गई, आपकी यूएसबी ड्राइव हो गई, इन सब में डिजिटल डेटा स्टोर होता है। डिजिटल डेटा यानी डेटा को एक नंबर दे दिया जाता है जीरो वन वन जीरो, तो वो वहां पर वो स्टोर हो जाता है जाके, ठीक है। इसको आप और कंप्यूटर में पढ़ सकते हो डिटेल में। analogue डेटा, अच्छा ये ऊपर वाला है। Analogue signal are very much, very much affected by noise. Noise मतलब, uh, अगर इसमें कोई ऑब्स्टिकल आएगा, यानी कुछ आएगा तो इसका सिग्नल तब सिग्नल में फ़र्क आएगा, ठीक है, इसके सिग्नल में फ़र्क आ सकता है। अगर इसको रेजिस्टेंस मिलेगी इसके सिग्नल को तो इसके सिग्नल में फ़र्क आ जाएगा, ठीक है। ये नॉइस से मुराद यहाँ पर ये नॉइस से मुराद शोर नहीं है। Digital signal are almost not affect by noise, तो ये डिजिटल सिग्नल नॉइस से अफेक्ट नहीं होता, ये सीधा अपना चला जाता है और जिस फॉर्म में होता है उसी फॉर्म में रह जाता है। जब भी इससे डेटा स्टोर करना आसान है क्योंकि फिर वो डेटा तब्दील नहीं हो रहा होता। फॉर एग्जाम्पल बारिश हो रही है, आपका रेडियो सही काम नहीं करता, क्यों? क्योंकि बारिश में आपके पास जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव सही तरीके से मूव नहीं करती, तो फिर आपको आवाज़ भी सही तरीके से नहीं आ रही होती। लेकिन कितनी भी बारिश हो रही हो, कुछ भी हो रहा हो, आपको अगर डेटा स्टोर करना है अपने कंप्यूटर के अंदर तो आपका इजीली डेटा स्टोर हो रहा होता है, कोई मसला नहीं आता। तो बस यहाँ पर ये थोड़ा सा फर्क है, इसे याद रखिएगा। अच्छा, एम्पलीफाइड analogue, देखो जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो बराबर में लिखा हुआ है तो उसको उतार भी लो। Amplified analog signal does have noise, तो जब एम्पलीफाई करते हैं यानी सिग्नल को बढ़ाते हैं, analogue के सिग्नल को बढ़ाते हैं तो इसमें नॉइस आ जाती है, यानी बेतरतीब हो जाता है थोड़ा बहुत signal. Digital signal, amplify digital signal और do almost do not have noise, तो डिजिटल सिग्नल को जब आप एम्पलीफाई करते हो यानी बढ़ाते हो तो नहीं होता। अब आप यहाँ समझ नहीं पा रहे होंगे एम्पलीफाई का मतलब, मैं बताता हूँ क्या होता है। देखो एम्पलीफाई क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल एक इंसान यहाँ पर खड़ा हुआ है, उसने माइक में कुछ बोला, उसने माइक में कुछ बोला, या माइक बना लेते हैं, ठीक है, उसने माइक में कुछ बोला, ये माइक बनाया मैंने, आई होप आपको विजिबल हो, ठीक है, ये थोड़ा सा बेहतर। छोटे लेवल पर ड्राइंग करना बड़ा मुश्किल काम होता है, ठीक है। ये उसने माइक में कुछ बोला, ये माइक बना दिया मैंने उसके पास, ठीक है, उसने माइक में कुछ बोला। अब आप तक जो सिग्नल आएगा ना, अगर वो उसने जितनी आवाज़ में बोला है उतनी आवाज़ में ही आपको मिल जाए तो आपको तो कुछ समझ ही नहीं आना, ठीक है, क्योंकि बहुत हल्की आवाज़ आ रही होगी, क्योंकि एक इंसान इतना तेज़ नहीं बोल सकता कि एक पूरे क्राउड को सुनाई दे। फॉर एग्जाम्पल एक जलसा हो रहा है, उस जलसे में लाखों लोग आए हुए हैं, तो क्या तमाम को वो आवाज़ सुनाई दे देगी जो ऊपर खड़ा होकर स्टेज पे एक इंसान बोल रहा है? बल्कि स्टेज पे लोगों, बैठे हुए लोगों को भी उसकी आवाज़ समझ नहीं आएगी, क्योंकि इंसान इतना तेज़ नहीं बोल सकता कि एक पूरे लाख लोग खड़े होकर सुन लें। तो फिर यहाँ एक एम्पलीफायर होता है जो कि एक माइक में होता है लगा हुआ। तो फिर जब ये सिग्नल इसमें से गुजरेगा ना तो ये सिग्नल इतना बढ़ जाएगा। ये अभी इसने जब यहाँ से सिग्नल भेजा ना तो ये बहुत कम छोटा सिग्नल था, ठीक है, एम्पलीफायर ने इसको इतना बढ़ा दिया, तो अब जितने भी लोग खड़े हुए ना क्राउड में, उन तमाम को स्पीकर के जरिए से सही आवाज़ आएगी, बिल्कुल लाउड एंड क्लियर। यहाँ पर स्पीकर लगा हुआ है आपका, ठीक है, ये जो सिग्नल है ये स्पीकर में आ रहा है, तो फिर तमाम लोगों को सही से आवाज़ सुनाई देगी। फिर से समझो मैंने क्या कहा कि एक इंसान ने इस माइक में बोला, ठीक है, वो उसका सिग्नल यहाँ पर गया, ये analogue सिग्नल था। देखो आपका जो बोलने वाला सिग्नल होता है वो analogue होता है, तो वो analogue सिग्नल यहाँ पर आया एम्पलीफायर में, एम्पलीफायर ने उस सिग्नल को बहुत बढ़ा दिया, बहुत एम्पलीफायर क्या करता है, सिग्नल को बढ़ाता है, ठीक है, तो वो सिग्नल इतना सा था और इतना बड़ा कर दिया, यानी वो जो आवाज़ इतनी हल्की आई थी वो इतनी बड़ी हो गई। कभी आपने गौर किया इस चीज़ को कि ये जो स्पीकर लगे होते हैं आपके पास, चाहे आप घर में इस्तेमाल कर रहे हो या माइक्रोफोन, इसमें आवाज़ तेज़ क्यों आ रही होती है? कभी अगर आपने गौर किया हो तो अब आपको ये बात पता चल जाएगी कि उसमें एम्पलीफायर लगे होते हैं। यानी आप हल्के बोलते हो, एम्पलीफायर आवाज़ को बढ़ा देता है और फिर स्पीकर में वो और तेज़ सुनाई देती है आपको, तो फिर ये तमाम लोगों को क्लियरली आवाज़ सुनाई देगी, ठीक है, चाहे वो तीन हो, तीन हज़ार हो, दस हज़ार हो, जितना आपको स्पीकर लगाने लगा सकते हैं आप फिर, ठीक है। एक ही माइक से आप दस हज़ार स्पीकर चला सकते हो। एग्जाम्पल, अच्छा अब पढ़ लेते हैं कुछ। Analogue devices have high precisions, ठीक है, प्रिसीजन्स यानी ये सही जाती हैं। Digital device have very high precisions, यानी इनकी प्रिसीजन्स बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, जो चीज़ें जैसी स्टोर कराई जाए वैसी आ रही होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक इंसान ने यहाँ पर बोला कि मेरा नाम फैज़ है, तो ऐसा तो नहीं है स्पीकर में आपको ये सुनाई दे रहा हूँ मेरा नाम अली है या मेरा नाम ही नहीं है, कुछ ऐसा तो नहीं सुनाई देगा आपको। हाँ, ऐसा हो सकता है कि कट कट के सुनाई दे रहा हूँ मेरा नाम है, ऐसे हो सकता है, लेकिन जो बोला वही सुनाई देगा। इसी तरह से अगर आप कोई डेटा स्टोर करो, फॉर एग्जाम्पल मैं जो अपने पीडीएफ स्टोर करता हूँ वो स्टोर करूं, अगर वो प्रिसीजन्स नहीं होगी उसके स्टोर होने में तो वो तो पीडीएफ खराब हो जाएंगे, फिर आपको भी जो मैंने चीज़ भेजी है वो तो मिलेगी नहीं, कुछ और मिल रहा होगा खराब होने की वजह से। तो इनमें प्रिसीजन्स होती है, जो चीज़ होती है वही रहती है, तब्दीली नहीं होती जब तक तो कोई छेड़खानी ना करे। कुछ analogue डिवाइसेस पढ़ लेते हैं, ठीक है। Example of analogue devices include ordinary air thermometer, the barometer, the speedometer, vehicles, the mechanical watch. Mechanical watch जो मैंने अभी बनाई थी ना, ये रही, ये मैकेनिकल वॉच कहलाती है, ठीक है, क्योंकि इसमें कांटे लगे हुए होते हैं, वो मैनुअली काम कर रहे होते हैं। Example of mechanical W A T C H watch, ठीक है, मैकेनिकल वॉच, मैकेनिकल वॉच। मेरा ए और ई में बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभार, तो ए को ई लिख देता हूँ, ई को A. Example of digital device, हाँ, इन डिजिटल डिवाइस तो आपके पास बहुत सारी हैं, कंप्यूटर हो गया, डिजिटल वॉच हो गया, एलसीडी हो गया, मोबाइल हो गया, सब डिजिटल डिवाइस हैं। इसमें जो लिखी है वो भी पढ़ सकते हैं, एम पी थ्री, ये सब पुरानी डिवाइसेस है, लेकिन ये सब मैकेनिकल डिजिटल डिवाइसेस थी। अब याद कर, अब देखें बहुत सी ऐसी डिवाइस हैं जो कि दो चीज़ों पे काम करती हैं, यानी वो उनको डिजिटल सिग्नल भी चाहिए होता है और analogue सिग्नल भी चाहिए होता है। आ, वीडियो की ड्यूरेशन थोड़ी बढ़ गई है, लेकिन इसमें समझाना तो मुझे पूरा था, वरना तो कोई बात समझ नहीं आती। चलो इसको मैं यहीं से समझा देता हूँ, दिखा के डायग्राम आपको दिख रही होगी, आई होप डायग्राम नहीं, नहीं दिख रही। चलो तो बराबर में डायग्राम चल रही होगी, मैं एक बार फिर इसको फोकस कर देता हूँ, क्या पता नज़र आ जाए। ये बड़ा प्रॉब्लम होता है, कभी कभार फोकस नहीं होता। चलो मैं इसको थोड़ा सा और बेहतर करता हूँ ताकि आप लोगों को ये नज़र आ जाए मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। आई होप अब आ रही हो नज़र, ब्लर है लेकिन थोड़ी बहुत आ रही होगी अगर मैं इसकी ब्राइटनेस को लॉक ना करूँ। हाँ अब, अब शायद अच्छा नज़र आ रहा हो।
ठीक है, अब अच्छा नजर आ रहा है। देखिए ये सीडी डिवाइस है, सीडी ड्राइव है, ठीक है। सीडी ड्राइव में आपके पास digital signal, digital data store है। तो डिजिटल डेटा आपको मैंने बताया था कैसा होगा, इस तरह की फॉर्म में होगा, स्क्वायर वेव होगा। अब ये डीए क्या है? ये डीए होता है digital analogue कन्वर्टर, यानी डिजिटल सिग्नल को analogue में ले जाता है। क्योंकि आपका स्पीकर डिजिटल सिग्नल पे काम नहीं करेगा, वो analogue सिग्नल पे काम करेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपना डिजिटल डेटा analogue में ले जाना पड़ेगा ताकि स्पीकर काम करे। तो फिर क्या हुआ, आपका डीएसी से गुजर कर डिजिटल सिग्नल जो है वो analogue सिग्नल हो गया। अब आ गए आपके पास पावर एम्पलीफायर। अब जो आपका सिग्नल था वो इतना ज्यादा नहीं था कि आपके स्पीकर में आवाज तेज आ जाए, तो पावर एम्पलीफायर हो गई, यानी सिग्नल बढ़ गया। अब सिग्नल बढ़ने के बाद आपको स्पीकर में सुनाई देने लगा। तो ये बहुत आसान चीज थी, आपको ये समझने में मुझे होप करता हूँ मुश्किल नहीं हुई होगी। ठीक है, ये समझने में मैं उम्मीद करता हूँ आपको मुश्किल नहीं हुई होगी। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा ब्राइट कर देता हूँ। अब देख लो, मैं यहाँ फिर बना देता हूँ। देखो क्या है, ये आपके पास एक सीडी मौजूद है, सीडी मौजूद है। सीडी के अंदर आपके पास कौन सा डेटा होगा, डिजिटल डेटा होगा। ठीक है, डिजिटल डेटा। आपको इस सीडी में जो गाना है या जो भी चीज आपने आवाज इस सीडी में रखी हुई है उसको आपने स्पीकर में प्ले करवाना है, स्पीकर से आपने उसे प्ले करवाना है, स्पीकर से आपने उसे प्ले करवाना है। लेकिन स्पीकर डिजिटल सिग्नल पे काम नहीं करेगा, तो आपने यहाँ क्या लगाना पड़ेगा, आपने यहाँ लगाना पड़ेगा डी, यहाँ इसको सही करते हैं, डी ए सी, यानी digital analogue कन्वर्टर, यानी डिजिटल सिग्नल को analogue में ले जाएगा ये चीज। अब आपका जो डिजिटल सिग्नल था वो इस तरह का हो गया, ठीक है, स्क्वायर, स्क्वायर वेव से साइन वेव आ गई। लेकिन अब सिग्नल इतना ज्यादा नहीं है कि आपको स्पीकर में सही सुनाई दे, तो यहां पर आ गया पी ए, यानी पी ए यानी पावर एम्पलीफायर, पर्सनल सेक्रेटरी नहीं, पी ए यहां पर पावर एम्पलीफायर है। थोड़ी सी मैं इसकी ब्राइटनेस लो करूं ताकि आपको अच्छा नजर आ सके। ठीक है, तो पी ए आ गया पावर एम्पलीफायर। अब जो पावर एम्पलीफायर से सिग्नल बढ़ गया है analogue सिग्नल, वो यहां आपको मिल गया। ठीक है, स्पीकर में फिर आपको यहां पर क्लियरली आवाज सुनाई देने लगी, क्लियरली आवाज सुनाई देने लगी। तो इस तरह से ये काम करा पूरा। अब आप तो सिर्फ यहां से लेकर यहां तक का वर्क जानते हो, मतलब आपने सीडी लगाई आवाज आ गई, लेकिन बीच में क्या काम हो रहा है ये अब आपको यहां पता चल गया है। ठीक है, तो ये यहां पर कंप्लीट हो गया। इसी तरह से आपके पास एसीडी भी होता है, यानी जो कि analogue सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करता है। जैसे डीएसी होता है उसी तरह एसीडी भी होता है, एडीसी होता है, जो कि analogue सिग्नल को डिजिटल, डिजिटल को analogue, इस तरह से होता है। जो पहले लिखा होगा ना, यानी उसमें आप उसमें हैं और दूसरे में जा रहे हैं, यानी analogue से डिजिटल में जा रहे हैं। एडीसी में आप analogue से डिजिटल में जाते हैं। दो तरह के कन्वर्टर हैं, याद रखिएगा। एक है आपके पास एडीसी, इसमें आप क्या करते हैं, इसमें आप analogue से analogue से डिजिटल में चले जाते हैं, ठीक है। अब आपके पास आता है डी ए सी, जिसमें आप डिजिटल सिग्नल से, जो भी आपका डिजिटल सिग्नल होता है उसे आप अपने मन मुताबिक एना analogue एल एन एन अच्छा एन गोल लिखते था अभी मैं से, analogue एल ओ जी, ठीक है, analogue में जाते हैं। I hope बेहतर हो, थोड़ा सा ट्रिल हो, वो थोड़ा सा गिर गया लेकिन मैंने सही लिख दिया उसे। अच्छा, तो ये पूरा यही था, मैंने प-, पढ़ा दिया, मैंने बता दिया। अच्छा, मैं थोड़ा सा उसकी वर्किंग भी दिखा देता हूँ। देखो वर्किंग ये रही कि कैसे यहाँ से लेके यहाँ तक जो वर्क है वो डी ए सी का है, कि कैसे उसने डिजिटल सिग्नल को analogue में बदला। अच्छा, अगर आप चाहो तो मैं आपके लिए उसकी भी वर्किंग बना देता हूँ, ए सी डी की, ए डी सी की, कि आपके पास यहाँ पर एक analogue सिग्नल था, ठीक है, इस तरह का। अब ये गुजरा कहाँ से, ये गुजरा आपके पास ए डी सी से गुजरा। तो जब ये ए डी सी से गुजरा तो ये अब analogue सिग्नल नहीं रहा, ये डिजिटल सिग्नल आ गया। आप चावल को बिरयानी बना लेते हैं ना, इसी तरह से ये समझ लीजिए, ठीक है। आ जाओ क्वेश्चन करते हैं। Write the names of any three analogue devices. इसका आंसर बोर्ड पे चल रहा होगा, मैं पढ़ भी देता हूं आपके लिए ताकि और आसानियां हो जाए। Example of analogue devices include ordinary air thermometer, the, uh, the barometer, the speedometer, vehicles, the mechanical watches. अब बुक से लिखेंगे ज़्यादा बेहतर रहेगा। Uh, define the term high technology. High technology क्या होती है ये बता दीजिए। High technology is abbreviation from high technology. High tech is the abbreviation from high technology. Uh, high technology is the most advanced technology available. Write the names of, uh, three digital devices. Example of digital devices include computer, calculator, watch, MP3, players, DVD, laptop, scanner, or sensors, biometric machines, chips in ID card, etc. ये सब डिजिटल्स होते हैं। I hope समझ में आ गया होगा। मैंने अपनी पूरी एफर्ट करी है आप लोगों के लिए कि आपको ये अच्छा से अच्छा समझा दूं। सवालात करा दिए, इसको कर लेना। मैं इंशाल्लाह इसके बाद टॉपिक 17.5 करूँगा, ठीक है, अभी करूँगा, आपको थोड़ी देर बाद मिल जाएगा वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। अपनी कीमती दुआओं में ज़रूर याद।